हेलो दोस्तों, नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Online Adda For Study YouTube channel पर। इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं एक बड़ी और लेटेस्ट अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है नए शिक्षा सेवा चयन आयोग के बारे में, नए शिक्षा सेवा चयन आयोग के नए धमाके को लेकर, साथ ही साथ कुछ नियम खत्म कर दिए गए हैं उनके बारे में, तिरसठ हजार शिक्षक भर्ती के बारे में, इसके अलावा UP TGT PGT भर्ती के नियम को लेकर, TGT PGT एग्जाम के साथ साथ और भी तमाम अपडेट को लेकर इस वीडियो में हम बात करेंगे। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लें और वीडियो को लाइक कर दें, जिससे कि आपको रियल ऑथेंटिक जानकारी सबसे पहले मिलती रहे। शुरुआत करते हैं सबसे पहली अपडेट के साथ। जैसा कि आप जानते हैं कि नए शिक्षा सेवा चयन आयोग का जो गठन का प्रोसेस है वो कंप्लीट हो चुका है। बारह सदस्यों के साथ में एक कार्यवाहक अध्यक्ष यहाँ पे मिल चुका है, लेकिन अब नया आयोग आया है तो कुछ न कुछ तो नया लेकर के आएगा ही, क्योंकि जब पहली बार कोई नई चीज़ आती है या नए बदलाव देखने के लिए मिलते हैं तो उसके बाद में निश्चित तौर पे कुछ न कुछ आप सभी के लिए कुछ ऐसा निकल कर आता है जो कि हमें पचाने में या कहीं ना कहीं अपनाने में दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। अब नए शिक्षा सेवा चयन आयोग के आते ही कुछ नियम यहाँ पे ख़त्म कर दिए गए हैं, या फिर यूँ कहें कि नए शिक्षा सेवा चयन आयोग की नियमावली के अंदर उन नियमों को शामिल ही नहीं किया गया है। और इससे सबसे बड़ा जो झटका लगा है वो तिरसठ हजार शिक्षकों की भर्ती को लगा है। पहले मैं इसी पे बात कर लेता हूँ। तो ये आज ही का न्यूज़पेपर है जिसके अंदर आप सभी के सामने सभी वो सवालों के जवाब दिए गए जो कि नए शिक्षा सेवा चयन आयोग के आते ही जो नए नियम बदल गए हैं। लिखा हुआ है, माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड के समाप्त होने से बनी समस्या, नए आयोग में नियम ही नहीं और शिक्षकों की जो बहाली है वो फंस गई। बहाली शब्द वैसे तो बिहार के अंदर ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन ये मामला यूपी का ही है। नीचे आप सभी को देखने के लिए मिल जाएगा कि नए शिक्षा सेवा चयन आयोग की अगर बात की जाए, नवगठित उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा चयन आयोग के प्रदेश के 4512 सहायता प्राप्त माध्यमिक कार्यरत लगभग तेरह तिरसठ हजार शिक्षकों और प्रधानाचार्यों के दंडों प्रकरणों के अनुमोदन या अनुमोदन की कोई व्यवस्था नहीं है। इस कारण से सालों से लंबित चल रही जो शिक्षकों की बहाली है वो कहीं ना कहीं यहाँ पे फंस गई है। अब ये कैसे फंस गई है इसको समझने के लिए नीचे आपको आना होगा। नया आयोग के अस्तित्व में आने के बाद उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड से लंबित मामले अब जिला विद्यालय निरीक्षक वापस भेजे जा रहे हैं। चयन बोर्ड के उप सचिव नवल किशोर की ओर से 2 अप्रैल को बरेली के डीआईओएस को ऐसा ही एक मामला भेजा गया था। राष्ट्रीय कृषि एवं उद्योग इंटर कॉलेज सिरौली बरेली के सहायक अध्यापक अनूप कुमार मिश्र के दंड से संबंधित प्रकरण 31 दिसंबर 2015 को चयन बोर्ड को भेजा गया था।
दंड समिति ने 11 जनवरी 2022 को व्यक्तिगत सुनवाई सुनिश्चित करते हुए, जिसमें शिक्षक अनूप कुमार मिश्र को मिश्र तो पहुँचे लेकिन प्रबंधक अनुपस्थित रहे, इस कारण प्रकरण पर निर्णय नहीं हो सका। 8 अप्रैल 2022 को चयन बोर्ड के सभी सदस्य और 8 अप्रैल 2023 को अध्यक्ष का कार्यकाल समाप्त हो जाने के कारण मामले का निपटारा नहीं हो सका। इस बीच 21 अगस्त 2023 को नए आयोग की अधिसूचना जारी हो गई। इसी के साथ माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड का अधिनियम उन्नीस सौ बयासी समाप्त हो गया और उन्नीस सौ बयासी से जो अधिनियम में दंड प्रकरण की सुनवाई की व्यवस्था थी वो उप सचिव नवल किशोर ने पत्र से लिखा कि नए आयोग के दंड अनुमोदन की अनुमोदन की कोई भी प्रक्रिया निर्धारित नहीं है, लिहाजा मामला वापस बरेली भेजा जा चुका है। अब जो अभ्यर्थी TGT PGT से जुड़े हुए हैं वो इस बात को बहुत बेहतर तरीके से समझ सकते हैं, लेकिन जो नहीं जुड़े उनको बता दूँ क्योंकि उनके लिए सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है, क्योंकि 100 से अधिक मामलों में सालों बाद भी निर्णय नहीं हो पाया है। एडेड कॉलेजों के शिक्षक प्रधानाचार्यों के 150 से अधिक दंड प्रकरण सालों से चयन बोर्ड में लंबित हैं। इनमें से अधिकांश मामले शिक्षकों की सेवा समाप्ति के हैं। उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड की नियमावली दो हज़ार उन्नीस सौ बयासी के अनुसार दंड से पहले प्रबंधकों को चयन बोर्ड से अनुमोदन लेना होता था और अब नए आयोग के गठन के साथ ये व्यवस्था समाप्त हो गई है। अब ध्यान से सुनिए, जो TGT PGT भर्ती के अंदर नौकरी करना चाहते हैं या नौकरी कर रहे हैं या जो तिरसठ हज़ार शिक्षक हैं उनके लिए, क्योंकि यहाँ पे जो तिरसठ हज़ार शिक्षकों की भर्ती की जो बहाली चल रही थी वो भी कहीं ना कहीं अब यहाँ फंस गई है। कैसे समझ लीजिए, क्योंकि होता क्या था कि TGT PGT जो विद्यालय होते हैं वो पूरे तरीके से सरकार के अंडर में नहीं होते हैं। अशासकीय सहायता प्राप्त माध्यमिक विद्यालय नाम में ही छुपा हुआ है अशासकीय सहायता प्राप्त, ठीक है ना। तो ये सहायता प्राप्त विद्यालय होते हैं, अशासकीय होते हैं। जैसे कि वो राजकीय विद्यालय होते हैं ना एलटी ग्रेड वाले, वो पूरे तरीके से सरकार के अंडर में होते हैं, लेकिन ये नहीं होते। अब यहाँ पे क्या होता था कि प्रबंधक अपनी मनमानी से किसी भी टीचर के खिलाफ कार्रवाई कर सकते थे। मान लो एग्जाम्पल के तौर पे आप विद्यालय में लेट गए है ना, या आपके खिलाफ कोई आपको निकालना है, आपकी सेवा समाप्त करनी है, तो वो आपके खिलाफ कोई कार्रवाई कर देते थे, तो उसकी कार्रवाई बना करके उन्हें माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड को भेजा जाता था कि भाई ये देखो ऐसे ऐसे मामला है, इस पर जांच करो फिर इनको बाहर निकालो। तो चयन बोर्ड क्या करता था कि उसमें कहीं ना कहीं उसमें थोड़ा तरीके से जांच करके उनके खिलाफ कार्रवाई करता था कि चयन बोर्ड की तो किसी दुश्मनी है नहीं है, लेकिन प्रबंधक की दुश्मनी हो सकती थी। तो इस केस से बचने के लिए TGT PGT में चयन बोर्ड कहीं ना कहीं एक बीच में काफ़ी महत्वपूर्ण मुद्दा हुआ करता था और वो लोगों को बचा लेता था, या कह सकते हैं कि सही तरीके से जांच में जो भी पाया जाता था वो डिसीजन हो जाता था। लेकिन अब क्या हुआ कि अब वो प्रावधान ही खत्म हो गया। अब जो भी डिसीजन लेना है वो प्रबंधक को लेना है। अब प्रबंधन किसको निकालेगा, किसको रखेगा, क्या करेगा, क्या नहीं करेगा, ये सब होगा अब आप सभी का गुड़ गोबर, क्योंकि ये नियम नए शिक्षा सेवा चयन आयोग के बनने के बाद से ख़त्म हो गया है और अब इसको लेकर जो बहुत ज़्यादा मुश्किलें हैं वो बढ़ने जा रही हैं। तो TGT PGT भर्ती के अंदर भी ये नियम बदल गया है और ये नियम काफ़ी महत्वपूर्ण भी है। अब अगर बात कर ली जाए अपनी अगली अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है यूपी की TGT PGT भर्ती को लेकर कि TGT PGT भर्ती का एग्जाम कब तक देखने के लिए मिलेगा, इसके बारे में भी जानकारी आज ही के अलग-अलग न्यूज़पेपर के अंदर दी गई है। यहाँ पे आप सभी को देखने के लिए मिलेगा कि परीक्षा पर लागू नहीं है आचार संहिता, फिर भी तिथि अटकी हुई है। इसी में बताया गया है कि कब तक आप सभी की परीक्षा को लेकर जो अपडेट है वो मिलेगी। लोकसभा चुनाव की आचार संहिता लागू हो जाने के बाद भर्ती संस्थाएं भले ही नए विज्ञापन जारी न कर सकें, लेकिन पहले से जारी विज्ञापनों की परीक्षा कराई जा सकती हैं। इसके बावजूद शिक्षा सेवा चयन आयोग सहायक अध्यापक TGT PGT परीक्षा पर निर्णय नहीं ले पा रहा है। तेरह लाख से ज़्यादा अभ्यर्थियों ने इसके लिए आवेदन किया है और परीक्षा की तारीखों के लिए इंतजार कर रहे हैं। अब ऐसे में अब कब तक ये प-, आपकी परीक्षा देखने के लिए मिलेगी, तो इसको लेकर यहाँ पर भी लिखा हुआ है, ऐसे में अभ्यर्थी पुरानी भर्ती की परीक्षा तिथि घोषित न हो पाने की वजह से परेशान है और उम्मीद जताई जा रही है कि अब जो TGT PGT को लेकर परीक्षा की तारीखें घोषित होंगी वो चुनाव के बाद आपको देखने के लिए मिलेंगी। लिखा हुआ है कि परीक्षा की तिथि अब चुनाव के बाद ही घोषित होने की उम्मीद है। और मैंने कई बार आप सभी को अपने वीडियोस के माध्यम से बताया था कि कम से कम आप सभी मान करके चलिए मई और जून का महीना आपके पास है तैयारी करने के लिए। अप्रैल तो चल ही रहा है, लेकिन मई और जून ये दो महीने और आपको मिलेंगे तैयारी करने के लिए। जैसे ही ये दो महीने ख़त्म होते हैं उसके बाद में आपकी TGT और PGT की जो परीक्षा है वो यहाँ पे चयन बोर्ड के माध्यम, माफ़ कीजिए, नई शिक्षा सेवा चयन बोर्ड के माध्यम से करानी शुरू कर दी जाएंगी। इसलिए अपनी तैयारी करते रहें, डीमोटिवेट होने के बजाय बेहतर होगा। बाकी रही बात कुछ नई शिक्षक भर्ती और भी तमाम परीक्षाओं को लेकर, तो जो नई भर्तियां होंगी वो तो चुनाव के बाद ही आएंगी और उसमें अभी समय भी लगेगा। लेकिन हाँ, जो पुरानी परीक्षाएं उनको कहीं ना कहीं आयोग के माध्यम से चुनाव खत्म होते ही सबसे पहले कराए जाने की प्राथमिकता में होगा। Thank you for watching this video.